बच्चों नमस्कार। बच्चों आज हम बात करेंगे समांतर माध्य की। समांतर माध्य गणित का एक ऐसा विषय है जिसके माध्यम से किसी वर्ग विशेष, किसी समूह के आकलन कर सकते हैं। बच्चों आप जब क्लास में पढ़ते हैं तो आपको नंबर मिलता है, अच्छी मेहनत करते हैं तो परीक्षा देते हैं, उस पर आपको नंबर मिलता है, किसी को साठ मिलता है, किसी को पैंसठ मिलता है, किसी को पचपन मिलता है। इससे आप अपनी स्थिति जान लेते हैं कि मुझे इतने इतने नंबर मिले हैं, लेकिन आपके पूरे क्लास की क्या स्थिति है? कभी सोचा है कैसे जानेंगे इस चीज़ को? क्योंकि सेक्शन होता है class section A, section B. अब सेक्शन ए और सेक्शन बी में कौन सबसे अधिक नंबर लाया है? बच्चों इसी बात को जानने के लिए हम आज समांतर माध्य के बारे में जानेंगे, इसे जानते हैं। इसके विषय में इसलिए हमारे बीच मौजूद हैं सर्वेश जी। सर्वेश जी नमस्कार। सर्वेश जी बताइए समांतर माध्य क्या है, कैसे इसका आकलन हम करेंगे बच्चों की आपसी क्लास के अपना तो बच्चे जान जाते हैं कि कितना अंक उसको मिला है, लेकिन उस क्लास पूरे क्लास की क्या स्थिति है अन्य क्लास से कैसे हम जानेंगे उस चीज को? पर समांतर माध्य है क्या, क्या परिभाषा है इसकी?
समांतर माध्य एक केंद्रीय प्रवृत्ति है जिसके द्वारा हम विभिन्न समुदाय के किसी समूह के बीच के योग्यता को आकलित कर सकते हैं, आकलन कर सकते हैं उसके समूह का।
जी। जी।
और उसको जब हम आकलन कर लेते हैं तो उसकी एक केंद्रीय प्रवृत्ति निकल के आती है जिसके द्वारा हम विभिन्न समूहों के बीच में तुलना भी कर सकते हैं।
जी। या दो समूहों की तुलना उससे हो जाएगी, दो समूह हैं उसकी तुलना हो जाएगी।
हाँ। जी।
जी।
तो समांतर माध्य एक केंद्रीय प्रवृत्ति है जो कि किसी भी समूह के बीच को एक केंद्रीयकरण करती है, केंद्रीकरण करती है कि इसके क्या एक औसत आया, क्या एवरेज आया, जिसके द्वारा यह तय हो जाए कि इसके समूह का आकलन क्या है, किसी भी समूह का आकलन करने के लिए।
जी। जी। औसत क्या? जी जी जी। जी। जी जी जी। मतलब हर व्यक्ति का तो अपना अपना है ही, पूरे समूह का आकलन क्या इसको निकालेंगे इसको? जी।
हाँ, उसकी योग्यता, जैसे मान लीजिए अभी आपने कहा कक्षाएँ हैं, तो किसी कक्षा में किसी बच्चे को साठ अंक मिले, किसी को सत्तर मिले, किसी को अस्सी मिले, किसी को पचास ही मिले, कोई फेल हो गया।
जी। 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 जी हाँ।
लेकिन जब इसको हम समूह के रूप में देखेंगे कि उस कक्षा का रिजल्ट क्या रहा,
जी। दूसरी कक्षा की अपेक्षा।
हाँ उसका खुद का भी और दूसरे की भी तुलना में भी, तो क्या रहा, तब एक उसका हम लोग समांतर माध्य निकालेंगे जो कि एक उस कक्षा की केंद्रीय प्रवृत्ति को परिलक्षित करेगा और जो भी उसका रिजल्ट आएगा वो यह बताएगा कि इस कक्षा के समस्त छात्र कितने प्रतिशत या इस कक्षा का जो रिजल्ट आया वो इतने प्रतिशत आया।
हाँ, तुल, तुलना कर सकते हैं। हाँ जी जी। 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 अच्छा, कोई इसकी विधि भी है, कोई कैसे निकाला जाए इसको?
हाँ, इसका एक सूत्र है जिसका हम लोग समांतर माध्य में कहते हैं कि समांतर माध्य का सूत्र है आंकड़ों का योगफल बटे आंकड़ों की संख्या।
जी। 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 मतलब आंकड़ों का योगफल बटे आंकड़ों की संख्या।
जी।
समांतर माध्य इक्वल टू आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या।
हम्म।
जी।
आंकड़ों का योगफल बटे आंकड़ों की संख्या।
जी।
अब जैसे आप बता रहे थे किसी कक्षा का उदाहरण आपने लिया तो उसमें कई बच्चे हैं जो किसी को 80 नंबर मिले, किसी को 90 मिले, किसी को कम मिले।
जी। जी। जी।
अब जैसे बीच अपने बच, बीच में बच्चा बैठा हुआ है, दो लोग बच्चे बैठे हुए हैं तो जरा इनसे पूछें कि इनको कितने अंक मिले थे।
जी। जी हाँ जी हाँ। बच्चों आप बताइए कितना अंक मिला था आपको पिछली कक्षा में?
नौ।
नहीं,
दस में से दस में से।
नौ टोटल नौ मिले थे। किस विषय में?
जब पिछले टेस्ट में आप बता रहे होंगे।
जी।
दस मिले थे। आप कितने मिले थे?
दस।
दस मिले थे।
दोनों को दस मिले थे।
दोनों को दस दस मिले थे।
बहुत बढ़िया है तो बहुत अच्छे बच्चे हैं, पढ़ाकू बच्चे हैं। परंतु यदि हम ये मान लें कि एक कक्षा में पाँच बच्चे हैं और टेस्ट का ही ले लें, क्योंकि टेस्ट में दस अंकों से चलता है तो इनको मान लेते हैं कि नौ मिले और इनको आठ मिले और किसी को इसी प्रकार से कम ज़्यादा भी मिले होंगे तो हम लोग पाँच बच्चों का एक आकलन करके देखते हैं।
जी। जी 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 जी। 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 जी जी।
मान लीजिए किसी कक्षा में एक बच्चे को नौ अंक मिला,
जी।
किसी को मिला सात, किसी को चार
जी। जी।
और किसी को आठ और किसी को पूरे दस।
जी। दस जी।
तो ये एक कक्षा के
पाँच बच्चे हो गए पाँचों का।
पाँच बच्चे हो गए।
जी।
धन का निशान हमने इसलिए लगाया क्योंकि जो अपना सूत्र है वो ये कहता है कि आंकड़ों का योगफल बटे आंकड़ों की संख्या।
जी। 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 संख्या।
तो बच्चों इस समय इसमें आंकड़ों की संख्या कितनी है?
पाँच।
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 शाबाश। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच।
पाँच जी।
तो आंकड़ों की संख्या कितनी हो गई?
पाँच।
पाँच हो गए।
अब हमें इसको जोड़कर लिखना है, ठीक है?
जी।
तो नौ और सात कितना होगा?
सोलह।
सोलह।
शाबाश। सोलह और चार,
बीस।
बीस।
बीस और आठ,
अट्ठाईस।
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 अट्ठाईस और दस,
अड़तीस।
अड़तीस।
शाबाश, अड़तीस बटे
पाँच।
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 जी।
ये हमारा आ गया योग करने के बाद अड़तीस बटे पाँच।
जी।
पाँच।
पाँच जी।
अब हमें समांतर माध्य निकालना है तो हमें इसको इसमें भाग भी देना पड़ेगा।
जी। जी हाँ।
तो अड़तीस को जरा भाग दिया जाए पाँच से। चलिए पाँच का जरा पहाड़ा पढ़िए, देखिए अड़तीस में कहाँ पे जाके रुकेगा।
बोलिए पढ़िए।
थोड़ा ज़ोर ज़ोर से पढ़ दीजिए।
तो पढ़िए पढ़ाता है ना?
हाँ।
हाँ पढ़िए तो।
इंग्लिश में आता है।
चलिए पढ़िए।
फाइव वन ज़ा वन five to ज़ा टेन फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी twenty five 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 ज़ा थर्टी
five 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 thirty five seven
thirty five.
Thirty five. पैंतीस। जी।
फाइव एट जा?
फाइव
फोर्टी।
फोर्टी।
तो फोर्टी ज़्यादा हो जाएगा तो हमें फाइव सेवन जा लेना पड़ेगा ना?
जी।
जी जी।
तो पाँच सत्ते इसको हिंदी में पाँच सत्ते बोलेंगे पाँच सत्ते
पैंतीस पैंतीस।
तो ये पाँच घटाया हमने इसमें पैंतीस घटाया तो आठ में से पाँच गए।
जी।
तीन।
तीन बचे।
लेकिन हमें इसमें इसका दशमलव भी लेना है।
जी।
जी।
ठीक है?
जी।
तो हम यहाँ पर एक दशमलव लगाएँगे। तो कितनी बार जाएगा? क्या उतरेगा यहाँ पर? एक ज़ीरो उतर जाएगा?
जी जी।
जी।
अब अब कितनी बार जाएगा? अब पाँच
छह बार।
पाँच छंग तीस पाँच छंग तीस।
छह बार। छह।
छह।
बार।
छह बार जाएगा?
पाँच छंग तीस।
पाँच छक्के?
तीस।
तीस।
अब ये पूरा पूरा चला गया?
जी।
जी।
तो इसका समांतर माध्य आया सेवन पॉइंट
सिक्स।
सिक्स।
जी।
सात दशमलव छह।
छह आया।
जी।
इसका मतलब ये हुआ कि एक कक्षा जिसमें कि पाँच बच्चे थे और दस का टेस्ट हुआ मतलब पूर्णांक दस था और उसका टेस्ट में उस कक्षा की औसत स्थिति सात दशमलव छह रही।
जी। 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 छह जी।
इसका मतलब कि सत्तर परसेंट से
हाँ इन- इतने अंक मिले ऊपर ऊपर गया।
परसेंट आया।
सत्तर ऊपर गया। जी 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 जी।
सत्तर परसेंट से ऊपर गया। ठीक है?
जी।
जी।
इस तरीके से हम किसी भी कक्षा का हम लोग एक समूह का वो निकाल सकते हैं समांतर माध्य।
निकाल सकते हैं, जी। जी जी जी। तो कुछ एक और उदाहरण दीजिए इससे बच्चे थोड़ा और समझ जाए इसको।
देखिए बच्चों जैसे एक तो आपका हुआ आ, ये दस में आपने लिया था।
जी।
अब मान लीजिए कि आप लोग अपने रिज़ल्ट को
हाँ रिज़ल्ट देखिए क्या क्या कितना मिला पीछे अक्षर देखिए क्या आता है।
है ना?
जी।
तो आप जैसे आपको रिज़ल्ट मिलता है तो आपके मान लीजिए पाँच विषय हैं।
जी।
जी।
हिंदी अंग्रेज़ी विज्ञान गणित और सामाजिक विज्ञान।
जी। जी। जी।
ठीक है? तो हिंदी में आपको मिले सौ में मान लीजिए आपको कितने अंक मिले?
सत्तर।
सत्तर।
बानवे।
गणित में कितने मिले?
बानवे।
बानबे। और सामाजिक विज्ञान में कितने मिले?
अस्सी।
अस्सी। अंग्रेज़ी में कितने मिले?
सौ।
और विज्ञान में कितने मिले?
निन्यानवे।
निन्यानवे। अभी पाँचों का
इसमें एक कम भी हम लोग ले लेते हैं, क्योंकि एक तो
जी।
पचास।
देखिए सौ में सौ अंग्रेज़ी में जल्दी मिलता नहीं है, स्पेलिंग मिस्टेक्स वगैरह हो जाती है।
नहीं है बच्चों आप लोगों ने ले लिया। जी।
पचास।
तो इसको हम लोग विज्ञान में कर लेते हैं, साठ कर लेते हैं, ताकि एक ऑन एवरेज भी आना चाहिए।
जी। जी।
और जहाँ पर हमने अंग्रेज़ी के सौ लिखे हैं, यहाँ पर हम लोग पचास करें।
जी। हाँ कुछ कम कर दीजिए बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा अंक ले रहे हैं आप लोग।
ठीक है?
जी।
तो अब एक अच्छा है, एक बच्चा है जिसको कि इतने अंक प्राप्त हुए हैं पाँच विषयों में,
कुछ पाँच जी जी
जी।
सौ के सापेक्ष, पूर्णांक सौ के सापेक्ष।
जी जी जी
ठीक है? अब हमें अगर इसको हल करना है, इसमें क्या निकालना है हमें?
जी।
समांतर
समा
समांतर
माध्य।
समांतर माध्य जी।
माध्य।
हम लोग क्या निकालेंगे?
समांतर
समांतर
समांतर माध्य
माध्य।
माध्य।
जी।
ठीक है। तो अब हम लोग इसको देखते हैं हिंदी के सत्तर
जी।
जी।
और सूत्र क्या था? समांतर माध्य बराबर
बराबर।
संख्याओं का
योग योग
संख्याओं का योगफल बटे
योगफल बटे
संख्या
संख्याओं
का योग।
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 योग। जी।
क्या सूत्र था?
संख्याओं का योगफल बटे संख्याओं का योग।
संख्याओं का योगफल बटा संख्याओं का योग।
शाबाश। तो हम लोग सबसे पहले संख्याओं का योग
बच्चों याद हो जाएगा। जी।
योग।
निकालेंगे।
जी।
तो संख्याएँ कौन कौन सी थी? सत्तर,
सत्तर
बानवे
बानबे,
बानवे अस्सी
जी।
अस्सी, पचास
पचास साठ
और साठ।
साठ।
और साठ।
साठ।
जी।
ये एक बच्चे का है संख्याएँ।
विभिन्न विषयों में इतने मार्क्स जी।
हाँ। और संख्याएँ कितनी हुई?
पाँच।
पाँच
पाँच।
पाँच।
तो हम इसको पाँच से भाग दे देंगे।
जी। पहले तो जोड़ेंगे उसको ऊपर वाला पहले।
सबसे पहले इसको जोड़ना शुरू करेंगे, ठीक है?
जी जी जी।
छह पाँच
नौ।
छः पाँच नौ।
नौ
नौ छः पाँच
छह पाँच
नौ
ग्यारह होगा।
ग्यारह।
ग्यारह
हाँ ग्यारह।
छह पाँच ग्यारह ग्यारह आठ, उन्नीस
ग्यारह आठ उन्नीस।
उन्नीस।
उन्नीस
उन्नीस और नौ,
उन्नीस नौ
ट्वेंटी
अट्ठाईस।
ट्वेंटी एट अट्ठाईस ठीक है।
अट्ठाईस और सात,
अट्ठाईस सात पैंतीस।
पैंतीस
पैंतीस।
शाबाश। तो ये हमारी संख्या आई तीन सौ बावन
बावन जी।
बावन
बटे पाँच।
पाँच।
पाँच
पाँच जी।
अब हम इसको भाग देंगे पाँच से, ठीक है?
जी।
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 तो पाँच सत्ते
पैंतीस
पैंतीस।
पैंतीस
जी।
दो तरह दो जाएगा नहीं दशमलव लगाएँगे,
दशमलव जी।
जी
पाँच चौक को
बीस।
बीस
बीस।
तो हमारा इसका समांतर माध्य कितना आया?
सात दशमलव
सेवन पॉइंट
सेवन सेवन
चार।
चार।
दशमलव चार।
तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारी कक्षा के जो बच्चे थे ये सात पच्चीस पैंतीस का दो ना सात चौके अट्ठाईस। ठीक है
जी।
ठीक है इसका हमारा इसका रिज़ल्ट क्या आया कि हमारे बच्चा जो बच्चे थे यहाँ पर एक ज़ीरो लगेगा क्योंकि वो था
जी। मतलब सत्तर सत्तर प्रतिशत चार जाएगा।
सत्तर दशमलव चार। तो हमारी इस कक्षा का औसत कितना आया?
सत्तर दशमलव चार।
सत्तर दशमलव चार।
तो हमारी क्लास के इस क्लास के सारे इस मतलब इस बच्चे के अच्छा पढ़ाकू बच्चा है तो उसको सत्तर परसेंट मार्क्स मिले हैं।
जी। तो ये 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 तो आपके किसी से आय जानना है किसी कमरे में हम जान सकते हैं इस चीज़ को इस विधि से।
हाँ जैसे मान लीजिए कि हमारे दुकान में पाँच लोग काम, छह लोग काम कर रहे हैं, किसी की आय है पचास रुपए, किसी के दस साठ रुपए, किसी के सौ रुपए, किसी के दो सौ रुपए तो उनका योग फिल करके उनको संख्या से अगर भाग दे देंगे तो उसका हम निकाल लेंगे।
कर्मचारी काम करते हैं। जी। तो उस जान सकते हैं इस चीज़ जी। तो बच्चों देखा आप लोगों ने जाना इस चीज़ को?
जी।
तो बच्चों आज हमने बात की समांतर माध्य की। अब आप इससे आकलन कर सकते हैं अपने दूसरी कक्षा का अपनी कक्षा का तुलना दूसरी कक्षा तुलना कर सकते हैं कि, कि किसी अन्य कक्षा में कितने बच्चे मतलब पास हुए कितने अंक उसको मिले। बच्चों अगले कार्यक्रम में फिर किसी नए विषय के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। बच्चों नमस्कार। बच्चों आज हम बात करेंगे माध्यिका की। बच्चों माध्यिका गणित विषय का एक ऐसा अध्याय है जिसे माध्य भी कहते हैं। बच्चों आप लोगों ने सांख्यिकी तो पढ़ी होगी। ये माध्यिका उसी सांख्यिकी का एक अंग है और इस माध्यिका के बारे में विस्तार से बताने के लिए आज हमारे बीच कर्णपाल जी मौजूद हैं। कर्णपाल जी नमस्कार। तो बच्चों को बताइए माध्यिका क्या है, कैसे इसका प्रयोग होता है?
सी जी पहले तो मैं एक बात आपको बता दूँ कि माध्यिका जो बोली जाती है उसे माध्यक कहा जाता है।
जी। माध्यक।
हाँ जी, ठीक है ना?
जी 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 जी।
माध्य जो होता है वो समांतर माध्य अलग चीज़ हो जाती है।
जी।
तो इसे माध्यिका का, माध्यिका कहते हैं और बच्चे कई बार इसको माध्यक भी कहते हैं, ठीक है ना?
माध्यक जी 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 जी।
तो बच्चों हम लोग यहाँ पर माध्यक के विषय में आज जानकारी लेंगे कि किस प्रकार से माध्यिका या माध्यक निकाला जाता है है ना?
जी। जी। जी।
आपने गणित के विषय में अपने सांख्यिकी में इसे देखा होगा।
जी।
सांख्यिकी में हम लोग तीन बातों का ज़िक्र करते हैं। सबसे पहले हम लोग बोलते हैं समांतर माध्य, है ना?
समांतर माध्य जी।
दूसरा आपका है माध्यिका या माध्यक, ठीक है ना?
दो चीज़ माध्यिका या माध्यक जी जी।
माध्यक, ठीक है ना? और तीसरा आपके पास जो है उसे हम लोग कहते हैं बहुलक, हाँ, है ना?
बहुलक जी।
हमारी छोटी कक्षाओं में इन तीन चीजों का प्रयोग हम लोग करते हैं, ठीक है?
जी।
तो आज हम लोग यहाँ पर माध्यिका या माध्यक निकालना सीखेंगे, लेकिन वर्गीकृत आंकड़ों का, ठीक है ना?
जी। अच्छा वर्गीकृत आंकड़ों का।
हाँ जी, क्योंकि हमारे पास अवर्गीकृत आंकड़ों के लिए भी माध्यक ज्ञात करने का तरीका है, लेकिन ये हम बड़ी कक्षाओं में पढ़ेंगे।
जी। जी। जी।
ठीक है ना? फ़िलहाल आज हम लोग यहाँ क्या सीखेंगे? माध्यिका ज्ञात करना, जो कि वर्गीकृत आंकड़े होंगे।
जी।
ठीक है ना?
जी।
समझ समझ आई? तो सबसे पहले मैं तुमको एक उदाहरण देता हूँ बेटा। ठीक है? तो उदाहरण में हम लोग देखते हैं। हमने कहा माना कि एक, चार, तीन, दो और पांच,
जी।
ये कुछ आंकड़े लिखे हैं मैंने। लिखे? अब ध्यान से देखो, ये नंबर जो मैंने यहाँ पर लिखे हैं, संख्याएँ जो लिखी हैं, उसमें सबसे पहले मैंने लिखा एक, फिर चार, फिर तीन, फिर दो और फिर पांच, यानी कि आगे पीछे कर रखी है,
एक। जी। पांच।
जी।
है ना?
जी।
तो जब हम माध्यिका या माध्यक ज्ञात करने का प्रयास करते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में एक बात होनी चाहिए कि हम इन आंकड़ों को, जो हमारे पास संख्याएँ दी हैं, इनको हम व्यवस्थित कर लें।
जी।
दो क्रम होते हैं, एक आरोही क्रम और एक अवरोही क्रम।
जी।
अवरोही क्रम। जी।
ठीक है ना? एक बढ़ते हुए क्रम में और एक घटते हुए क्रम
घटते हुए
घटते हुए क्रम में।
में।
जी।
तो इन दोनों में से हम किसी भी क्रम में इन्हें व्यवस्थित कर लेंगे।
इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग।
हाँ, इंक्रीज करते हुए या डिक्रीज करते हुए, असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर।
हम्म। जी।
ठीक है ना? तो हम लोगों ने अगर इसको बढ़ते हुए क्रम में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे सबसे पहले हम इसमें?
वन
बढ़ते हुए क्रम में एक,
वन
दो
दो,
दो,
तीन
तीन
तीन,
तीन,
चार
चार पाँच।
चार
पाँच।
पाँच।
और पांच। ये बढ़ता हुआ क्रम है।
जी।
जी।
ठीक है, संख्याएँ बढ़ रही हैं।
जी।
जी।
तो जब भी कभी माध्यक ज्ञात करना होता है और संख्याएँ हमें दी गई होंगी तो सबसे पहले हमारे दिमाग में एक बात आएगी कि हमें इन्हें व्यवस्थित करना होगा, आरोही क्रम में या अवरोही क्रम में।
अवरोही क्रम में। जी।
ठीक है, बढ़ते हुए क्रम में या घटते हुए,
घटते हुए।
जी।
किसी में भी हम लोग कर सकते हैं।
जी।
सबसे पहला काम, ठीक। ऐसा करने के बाद हम फिर संख्याओं को गिने कि कुल कितनी संख्याएँ हैं।
जी।
जी।
जैसे हम लोगों ने देखा एक, दो, तीन, चार और
दो, तीन,
पाँच।
पांच, कुल संख्याएँ हैं पांच,
पांच संख्या पांच।
पाँच।
क्योंकि दो सूत्र हमारे पास है।
जी।
ठीक है, अब यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि जो कुल संख्याएँ हैं वो हमारे पास कितनी है? पांच।
पाँच।
पांच।
पाँच है।
ठीक है ना, जिसे हम कहते हैं कि ये क्या है?
जी।
विषम,
विषम।
विषम विषम।
है ना। जो आंकड़े हमें दिए गए हैं वो विषम रूप में दिए गए हैं।
जी।
जी।
कितनी, कितने अंक हमारे पास?
पाँच।
पांच है।
पांच अंक, पांच संख्याएँ हमको दे रखी हैं,
पाँच है।
जी।
तो विषम में है ये, है नहीं है?
जी।
तो अब हम इसके लिए जब माध्यिका ज्ञात करनी होगी हमको,
जी।
जी।
तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे? सूत्र लगाएँगे।
जी।
और वो सूत्र क्या होगा? वो सूत्र कुछ इस प्रकार से होगा बच्चों आपके लिए, माध्यक बराबर n plus one
N
जी।
बटे
दो।
दोवां पद। ठीक है ना? तो ये सूत्र हम कब लगाएँगे माध्य ज्ञात करने के लिए? जब हमारे पास आंकड़े विषम रूप में होंगे।
जी।
जैसे अभी पिछले कितने अंक थे हमारे पास? पाँच अंक तो हम ये वाला सूत्र का इस्तेमाल करेंगे माध्य ज्ञात करने के लिए।
पाँच अंक थे। अगर विषम अंक होगा तो।
हाँ विषम संख्याएँ अगर होंगी अगर मान लो पाँच पद होंगे सात पद होंगे तीन पद होंगे ठीक है ना?
जी।
तो इस प्रकार से हम इस सूत्र का उपयोग करेंगे।
जी जी।
ठीक है?
जी।
तो अब हम लोगों ने कहा कि हमारे पास n के स्थान पर हम कितना डाल देंगे?
पाँच।
पाँच।
और बटे दो।
दो।
ठीक है? वहाँ पद।
क पद।
पद।
ठीक है?
जी।
तो पाँच और एक छह।
छह।
छह का आधा कितना?
तीन।
तीसरा पद।
जी।
क्यों?
जी।
जी।
होगा ना?
जी।
तीसरा पद।
जी।
ठीक? अब ये बताओ कि हमारे पास संख्याएँ थी जब हम क्रम में व्यवस्थित कर ले रहे थे तो क्या हो रही थी? एक दो तीन चार और पाँच।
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 ये पाँच हमारे पास अंक थे।
जी।
ठीक है? तो अब इसमें बताओ कि तीसरा तीसरा पद यानी कि तीसरे स्थान पर कौन संख्या लिखी गई है?
थ्री।
तीन। जी।
तीन लिखी गई ना?
जी।
तो ये जो हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच का माध्यक या माध्यिका हो जाएगा। तो तीन क्या हो जाएगा यहाँ पर?
की माध्यिका माध्यिका इनकी हो जाएगी।
माध्यिका। है ना?
जी।
तो एक से पाँच तक की गिनती का जो माध्यिका कहलाएगी उसका उत्तर कितना होगा?
तीन।
तीन।
जी।
बात समझ तो हम लोगों ने क्या किया?
जी।
सबसे पहले हम लोगों ने जो हमारे पास नंबर या संख्याएँ दी गई थी उन संख्याओं को हमने क्या कर दिया सबसे पहले व्यवस्थित किया।
जी।
कैसे व्यवस्थित किया? बढ़ते हुए क्रम में या घटते हुए क्रम में।
जी।
ठीक है? उसके बाद हम लोगों ने क्या किया? उनको गिना।
जी।
गिनने के बाद हमें पद मिले।
जी।
कितनी संख्याएँ मिली?
जी।
जैसे पाँच मिली हमको।
जी।
तो हम लोगों ने जाना कि ये विषम संख्या है।
जी।
पदों की संख्या विषम है।
जी।
तो हम लोग सूत्र लगाएँगे विषम वाला।
जी।
ठीक है ना?
जी।
अब सम वाला मान लो हम लोग करते हैं।
हाँ दोनों जी।
फिर से हमें प्रश्न दिया गया। उसमें हमें जो संख्याएँ दी गई उन्हें देखिएगा ध्यान से। हमने कहा एक दो तीन पाँच चार और छह।
चार।
चलो।
छह। जी।
ठीक?
जी।
ये संख्या हमारे पास है।
जी।
तो बच्चे सबसे पहले क्या करेंगे? हमें माध्यिका ज्ञात करनी है। तो पहली बात क्या हमारे दिमाग में आएगी कि इन्हें क्या करें?
व्यवस्थित ठीक है ना?
व्यवस्थित करें पहले इनको।
पहले इनको हाँ बढ़ते हुए क्रम में इनको या घटते हुए में किसी में व्यवस्थित कर सकते हैं।
जैसे पहले किया था। जी जी जी।
ठीक है ना? तो हमने लिख लिखेंगे कि बढ़ते हुए क्रम में संख्याओं को रखने पर है ना?
जी।
तो क्या आ जाएँगी संख्याएँ हमारे पास?
एक
एक दो
दो
तीन
तीन
चार
चार
चार जी।
चार पाँच और
पाँच छ
छ।
ये आ जाएँगे ये कौन सा रूप आ गया हमारा?
जी।
बढ़ता हुआ रूप।
जी।
आ गया?
जी।
जी।
बात समझ आ गई?
जी।
अब इसके बाद हम लोग देखेंगे गिनेंगे कि हमारे पास कितनी संख्याएँ हैं। N बराबर छह।
छह संख्या है जी।
छह संख्याएँ हमारे पास।
जी, जी।
तो ये क्या कहलाएगा? सम कहलाएगा ना?
सम कहलाएगा जी। जी हाँ जी।
सम। तो इसके लिए हम लोग सूत्र का इस्तेमाल करेंगे सम संख्याओं का माध्य ज्ञात करने वाला।
जी।
ठीक है ना?
जी।
तो वो क्या रहेगा सूत्र आपके पास? वो सूत्र आपके पास रहेगा माध्यक बराबर n बटे दो पद
एन पर दो।
दो।
प्लस N बटे दो प्लस एकवां पद।
दो। एन बटे दो प्लस एक पद।
जी।
ये जरा बड़ा सूत्र है।
जी।
ठीक है ना?
जी।
जी।
तो ये भी दिमाग में रखें कि जब हमारे पास आंकड़े विषम हो तो छोटा और जब सम हो जाएँगे तो बड़ा सूत्र लगेगा।
छोटा सा तो जी।
बात समझ आई?
जी।
तो n कितने थे हमारे पास?
छः।
छह थे ना?
छह जी हाँ।
छह बटे दो वां पद
वापस
प्लस छह बटे दो प्लस
प्लस वन।
प्लस जी जी।
एक वां पद। क्यों?
जी।
बटे दो।
दो।
तो यानी कि हो जाएगा तीसरा पद।
ती, तीसरा जी।
ठीक है ना?
जी।
प्लस चौथा पद।
जी।
है ना?
जी।
जी।
चौथा पद बटे दो।
जी।
बटे दो जी।
हो गया?
जी।
जी।
अब तीसरा चौथा पद क्या था हमारे पास?
तीसरा चौथा।
माध्यक।
तीसरा और चौथा तीन।
तीन।
तीन और चार।
चार जी।
यही था ना हमारे पास?
जी जी जी।
तो इन दोनों को जोड़ के दो से भाग करने पर हमें जो उत्तर प्राप्त होगा उसे हम माध्यिका या माध्यक कहेंगे।
कहेंगे।
देखा बच्चों? समझ गए आप लोग? तो बच्चों देखा आज आप लोगों ने माध्यिका के बारे में। अगले कार्यक्रम में फिर किसी विषय अच्छे विषय के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।